आज हम देखेंगे परिमेय संख्याओं की विभिन्न संक्रियाओं के साहचर्य गुण से संबंधित उदाहरण। मनीष ने एक रस्सी को चार टुकड़ों में काटा। काटे गए टुकड़ों की लंबाई इस प्रकार थी। रस्सी की कुल लंबाई ज्ञात कीजिए। रस्सी के चार टुकड़ों की लंबाई है सात बटे नौ मीटर, पाँच बटे बारह मीटर, ग्यारह बटे बारह मीटर और पाँच बटे तीन मीटर। इसलिए रस्सी की कुल लंबाई इन चारों टुकड़ों का योग होगी। रस्सी की कुल लंबाई बराबर सात बटे नौ मीटर धन पाँच बटे बारह मीटर धन ग्यारह बटे बारह मीटर धन पाँच बटे तीन मीटर। यहाँ हम देखते हैं कि पाँच बटे बारह और ग्यारह बटे बारह का हर यानी डिनोमिनेटर समान है, इसलिए इनका योग करना आसान है। चूँकि परिमेय संख्याओं यानी Rational Numbers के लिए योग साहचर्य यानी एसोसिएटिव है, इसलिए हम पाँच बटे बारह और ग्यारह बटे बारह को कोष्ठक में लेकर इस कोष्ठक को पहले सरल कर सकते हैं। इससे हमें कोष्ठक का परिणाम प्राप्त होगा सोलह बटे बारह, जिसे हम चार बटे तीन लिख सकते हैं। अब हम चार बटे तीन और पाँच बटे तीन को कोष्ठक में लेंगे। हल करने पर परिणाम आएगा नौ बटे तीन यानी कि तीन। अब तीन धन सात बटे नौ बराबर तीन और सात बटे नौ है, यानी कि चौंतीस बटे नौ है। इसलिए हम कह सकते हैं कि रस्सी की कुल लंबाई तीन और सात बटे नौ मीटर है। अगला उदाहरण, राहुल ने अपने पास स्थित एक और चार सप्तमांश चॉकलेट का दो तिहाई भाग अमित को दिया। अमित ने उसे प्राप्त चॉकलेट का तीन चौथाई भाग नीता को दिया। ज्ञात कीजिए नीता को कितनी चॉकलेट प्राप्त हुई। राहुल के पास एक और चार सप्तमांश चॉकलेट है, यानी कि ग्यारह बटे सात चॉकलेट है। अमित को इस चॉकलेट का दो तिहाई भाग प्राप्त हो रहा है, यानी कि अमित को दो तिहाई गुणा ग्यारह बटे सात चॉकलेट प्राप्त हो रही है। नीता को इसका तीन चौथाई भाग प्राप्त हो रहा है, इसलिए नीता को प्राप्त चॉकलेट है तीन बटे चार गुणा कोष्ठक में दो बटे तीन गुणा ग्यारह बटे सात। चलिए इसे हल करें। परिमेय संख्याओं के लिए गुणन साहचर्य है, इसलिए हम यहाँ इस प्रकार समूह बना सकते हैं।
कोष्ठक सरल करने पर हमें परिमेय संख्या एक बटे दो प्राप्त होगी। अब हम एक बटे दो और ग्यारह बटे सात का गुणन करेंगे। इससे हमें परिणाम प्राप्त होगा ग्यारह बटे चौदह। इस तरह से नीता को कुल चॉकलेट का ग्यारह बटे चौदह भाग प्राप्त हुआ है। अगला उदाहरण, सुनीता और मनीषा अड़सठ विभाजित सत्रह बटे पच्चीस विभाजित सत्रह बटे पच्चीस को हल कर रहे थे। दोनों ने दर्शाए प्रकार से इसे सरल किया, लेकिन दोनों का परिणाम अलग-अलग आया। क्या आप बता सकते हैं किसका उत्तर सही है और क्यों? परिमेय संख्याओं के लिए विभाजन साहचर्य नहीं है, यानी कि विभाजन की संक्रिया में किसी भी प्रकार समूह नहीं बनाए जा सकते। यहाँ मनीषा ने गलत प्रकार से समूह बनाया है, जिससे उसे गलत जवाब प्राप्त हुआ है। परिमेय संख्याओं का विभाजन दिए गए क्रम से ही किया जाना आवश्यक है। सुनीता यह बात अवश्य जानती होगी, इसलिए उसे सही परिणाम प्राप्त हुआ है। तो आज हमने देखे परिमेय संख्याओं की विभिन्न संक्रियाओं के साहचर्य गुण से संबंधित उदाहरण। उदाहरण उदाहरण।